Welcome to the channel guys यह tutorial है ग्रीन स्क्रीन एडिटिंग पे तो मैंने यह वीडियो पहले अप्लोड किया था बट सम्हाव जो इस वीडियो का टूल बारे जहां से हम ग्रीन स्क्रीन एडिट करते हैं वो आया नहीं था तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको मैं दोबारा से बना के है थोड़े कुन्वेनेंट है ईजी है और इडिटिंग काफी कंवेनेनटी होगा go दो मांने अपने प्रोजेक्ट में दो मीडिय सेलेक्षिया है यह मेरा मेंन वीडियो है जिसके उपर मैं green screen video ताब मैं एड़िट करना चाहता हूं आप जैसे देख सकते हैं, ए ये green screen जो वीडियो है ये Like, Subscribe, Bell आइकन पे है और इसको तो मैं इस main video पे जाणना चाहता हूं तो सबसे पहले हम इसको उपने timeline में अढ़र लेंगे तो जब यह टाइम लाइन में एड़ हो जाएगा इसको हम थोड़ा से एक्स्पैंड कर लेंगे और मैं काम करता हूं वैसे इसका जो आडियो है वो हटा देता हूं अदरवाइस थोड़ा सा दिक्कत आता है जब हम इसको देखना चाहते हैं अब जो हमें करना है उसके पहले आप देख सकते हैं यह सेक्श इर्ट हमारा टूल्बा सेक्शन थो इसमें आपको काफी सारी औकशन स मिलते हैं एडेक़ने के लिए आप स्पीड बहा सकते हो कम कर सकते हो अगयर इसमें और लगव कहन्ने तो अब हम क्या क्या गरेंगे? जो green screen वीडियो हमने एडेट करना ह अब हम इसको इस वीडियो के ऊपर ले आएंगे वो लाते ही अब देख सकते हैं एक नया आइकन यहाँ पर जेनरेट हुआ है इसको हम वीडियो ओवरले सेटिंग बोलते हैं तो अब पहले हम इसको एडिट करने से पहले एक पर वीडियो प्ले करके देखते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह ग्रीन स्क्रीन उस वीडियो के ऊपर प्ले हो रहा है और जब यह खतम होगा उसके बाद ही में वीडियो स्टार्ट होगा हमारा परपस यह है कि इसमें जो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब का आइकन है वो हम चाहते हैं इस वीडियो के ऊपर आए और इस ग्रीन स्क्रीन को हम रिमोव कर ले है तो उसके लिए आपको करना यह है कि जब आप इस पर क्लिक करते हो आप यहाँ पर देख सकते हो यह एक अप्शन का आता है आपको यहाँ आके इसमें आपको green और blue screen का option है उसको select करना है यह करते ही अगर हम वीडियो को play करेंगे थातो आप देख सकते हो यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन रिमोव हो slapUST हो गया है और हमारे इस फाल इस फाले पर उंपर play हो रहे है ठिक यह बहुत ही easy tutorial ह अपको बस, जो आपका मेंड वीडियो है, वो लाना है, और आपका जो green screen video है, उसको आपको अपने project में लाके, इन दोनों वीडियो को overlay करते ही, जब वो आप शना जाएगा, आप उसमे मेंड बस्क बसका select खरीँ, और आपका green screen एडिट हो जाएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वेडियो अच्छा लगा और अगर आपको कोई भी दिक्कत हो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं मैं पूरा कोशिश करूँगा कि मैं आपकी यहल्प करता हूँ थैंक्यू फॉर वाचिन